Punjab में कांग्रेस का मास्टर स्ट्रोक, दलित चेहरे को बनाया मुख्यमंत्री। कब तक टिकेगी चन्नी सरकार? क्या मीटू लेने देगा चन्नी को चैन की सांस? चन्नी के दम पर क्या कांग्रेस दोबारा बना पाएगी सरकार? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं kavita राणा और आज हमारे साथ मौजूद हैं विश्वविख्यात सुदर्शनचक्र ज्योतिषाचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है।
नमस्कार।
इतिहास गवाह है, Punjab में कभी भी दलित समुदाय से कोई भी मुख्यमंत्री नहीं बन पाया। देखिए, काशीराम जी आए, उन्होंने कोशिश की, तब दलित समुदाय से कोई मुख्यमंत्री नहीं बन पाया। मायावती ने भी अकाली दल के साथ हाथ मिलाया, लेकिन उसका फायदा कुछ नहीं हो पाया। और अब देखिए, आगामी चुनाव को लेकर तमाम सियासी पार्टियों ने, बीजेपी, आप पार्टी तमाम दावे कर रही थी कि डिप्टी सीएम के पद पर दलित समुदाय दलित समुदाय से किसी चेहरे को लेकर आएंगी, लेकिन इस बीच कांग्रेस ने बाजी मार ली। Punjab में हुई उठापटक के चलते कांग्रेस आलाकमान ने ऐसा तुरुप का इक्का फेंका कि अब तमाम सियासी पार्टी शह-मात की स्थिति में बनी हुई है। हम बात कर रहे हैं अभी हाल ही में Punjab के नए मुख्यमंत्री बने Charanjit Singh Channi की। अब सवाल उठता है कि उन पे गंभीर आरोप लगे, मीटू जैसे गंभीर आरोप लगे हैं और ऊपर से आलाकमान ने उन्हें Punjab का मुख्यमंत्री बना दिया है। क्या उनकी लीडरशिप में कांग्रेस Punjab का चुनाव जीत पाएगी? चन्नी का आगे का बताओ मुख्यमंत्री, आगे का कार्यकाल कैसा रहेगा, उनकी कुंडली, ग्रह नक्षत्र क्या कुछ कहते हैं, आज इसी पर हम बात करेंगे श्री Sant Betra Ashoka जी से। सर, क्या लगता है आपको, श्री Charanjit Singh Channi दलित समुदाय से आते हैं, Punjab का एक तिहाई आबादी मान लीजिए तकरीबन 32% वहाँ पे दलित समुदाय है। चन्नी के मुख्यमंत्री बनने के बाद कांग्रेस का वहाँ क्या आपको भविष्य नजर आया? और सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ, जिस तरह से उन पर गंभीर आरोप लग रहे हैं, मीटू जैसे गंभीर आरोप लगना और इन आरोपों के बीच मुख्यमंत्री बना देना, इस पर आप क्या कहेंगे?
नमस्कार। देखिए, Charanjit Singh Channi ने 20/9/2021 को सवा ग्यारह बजे जो है मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है।
जी जी।
इस समय जो है बृहस्पति की महादशा चल रही है और उसमें बुध का अंतर है।
हम्म।
बृहस्पति और बुध एक दूसरे के शत्रु हैं। दूसरा, तीन ग्रह उच्च के हैं, राहु, केतु और बुध।
जी।
बुध आदित्य योग एकादश भाव में और सूर्य और मंगल का योग जो है बुध के साथ में एकादश भाव में होने के कारण
हम्म।
इनका जो है selection as a CM twelfth hour पे हुआ। जब आपके Navjot Singh Sidhu जो हैं मैरियट में नहीं पहुंचे तो आपके जो हरीश रावत जी हैं वो भी सुलझे हुए आपके राजनीतिज्ञ हैं, उनकी जो है दिमाग का दिमाग ठनका तो उनको पता लगा कि जो मुख्यमंत्री का उन्होंने नाम डिसाइड किया था वो अभी जो नवनिर्वाचित प्रदेश अध्यक्ष को मान्य नहीं था।
हम्म।
तो ट्वेल्थ आवर मतलब जो है आप ये मानिए का बिल्कुल एंड पॉइंट पे आकर उनको जो है अपना निर्णय बदलना पड़ा और फिर उन्होंने जो है इसके थ्रू, इसे क्या बोल, ट्वीट के थ्रू जो है मीडिया को कल जिस टाइम घोषणा की थी उस टाइम की भी मैंने आपकी जिस समय उन्होंने घोषणा की थी उस समय की भी कुंडली तैयार थी।
हम्म। घोषणा किया, ऐलान किया। जी।
तो उन दोनों चीज़ों का एनालिसिस करके देखिए, दोनों चीज़ों को एनालिसिस से पहले हमको ये एनालिसिस करना पड़ेगा जिस पद को उनको दिया गया है उसका कितना भाग रह गया है।
हम्म।
पाँच साल में छः महीने,
छः महीने भी नहीं सर, तकरीबन तीन से चार महीने।
सिर्फ छः छः महीने कम से कम,
हाँ, छः महीने ले सकते हैं
क्योंकि मार्च में इलेक्शन होने हैं, तो ये तकरीबन पंद्रह से बीस परसेंट का जो है समय उनके लिए बचा है।
जी। हम्म।
पंद्रह परसेंट भी नहीं, बारह परसेंट के करीब, बारह परसेंट का जो समय बचा तो उसमें हम इस समय जो कुंडली है ये तो स्पष्ट बता रही है कि तीन ग्रह उच्च के होने के कारण उनका नाम जो है सिलेक्ट हुआ है।
जी। हम्म।
ये बात भी बिल्कुल बहुत अच्छी है जिसने ये सजेस्ट किया होगा कि आपको पिछड़े वर्ग से, दलित समाज से व्यक्ति लेना चाहिए, क्योंकि पिछड़ा और दलित समाज जो है Punjab में 34 प्लस 20, 54, 55% के करीब कंट्रीब्यूट करता है।
जी। हम्म।
तो ये दोनों वर्ग अगर कांग्रेस के साथ हो जाते हैं तो कोई उनको गिरा नहीं सकता।
सरकार बन जाती है। हम्म। हम्म।
लेकिन वो जो 12% का समय है बाकी सारे ग्रह तो इनके तीन ग्रह उच्च के, बुध उच्च का, केतु उच्च का, राहु उच्च का होने के कारण ये इनोवेटिव तो होंगे, कोशिश तो करेंगे बहुत कुछ नया करने की, लेकिन इनकी हालत कैसी होगी।
जी।
इधर आपने कैप्टन अमरिंदर सिंह को नाराज कर लिया, उधर जो है आपके जो Navjot Singh Sidhu हैं उनमें और कैप्टन अमरिंदर सिंह में
ठनी है, अनबन, दूर विरोधी कह सकते हैं।
खड़ाष्टक योग के कारण।
जी। हम्म।
दूसरा आपका ओथ सेरेमनी में ही आपके जो प्रभारी हैं उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया कि ये इलेक्शन जो है नवजोत सिंह सिद्धू की अध्यक्षता में लड़ा जाएगा।
सिद्धू के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। हम्म।
तो इसका मतलब जो आपके मुख्यमंत्री बने हैं उनका जो रोल है वो 12 परसेंट ही है, उससे ज़्यादा नहीं है। और कुंडली में 12 परसेंट रोल इस टाइम जो है वो भ्रामरी में संकटा के कारण ये जो चन्नी जी हैं इनकी हालत जो, ये होंगे तो मुख्यमंत्री, लेकिन इनकी हालत बिल्कुल वैसी होगी जैसे पंजाबी में कहते हैं गुआची गां।
हम्म।
गुआची गां का मतलब समझते हैं?
नहीं सर, आप समझाइए।
गाय को अगर आप शहर में ले जाओ,
हम्म।
गांव की गाय गाय को अगर शहर में ले जाओ तो इतने ट्रैफिक को देख के वो उसको ये समझ नहीं आता उसको क्या करना है। तो वो क्या करती है, जिसने उसको पकड़ रखा होता है उससे जो है सिर खोल के, मतलब उसको झटका दे के और पूंछ खड़ी करके सीधा भागती है। कहाँ टकराएगी, कैसे टकराएगी, कुछ पता नहीं। तो इस टाइम जो हम अपने जो मुख्यमंत्री है पंजाब के, उनका हाल बिल्कुल गुआची गांव की तरह होना, क्योंकि इधर कैप्टन अमरिंदर सिंह को फेस करना पड़ेगा।
जी।
कैप्टन अमरिंदर सिंह भी इलेक्शन तक जो है कांग्रेस को नहीं छोड़ेंगे,
चैन की सांस नहीं लेने देंगे,
नहीं लेने देंगे। नंबर दो, Navjot Singh Sidhu की अध्यक्षता में वो इलेक्शन में कहीं पे भी पॉजिटिव रोल प्ले नहीं करेंगे। अब जो मिस्टर चन्नी हैं, अब तो पंजाब के मुख्यमंत्री माननीय चन्नी जी जो हैं, उनको जब दरकिनार किया जाएगा, अध्यक्षता भाई मुख्यमंत्री की अध्यक्षता होती है, जो एग्जिस्टिंग मुख्यमंत्री है उसकी वैल्यू जो है आपके प्रदेश अध्यक्ष से ज़्यादा होती है।
जी। जी।
उनको दरकिनार करके अगर Navjot Singh Sidhu को आगे लाया जाएगा तो he will also feel demotivated और ह्यूमिलेटेड। तो वो जिस चौंतीस परसेंट वोट की लालच में चन्नी जी को आप आगे लाए थे, वो भी कहीं पे अपने आप को अपमानित महसूस करेंगे और थोड़ी देर के लिए बच्चे को खुश करने वाली बात जो है वो कहीं समझ नहीं आती। और खुदा ना खास्ता इन सारे समीकरणों के होते हुए, आपके वहाँ एक्टिव होते हुए बीजेपी भी इस नए परिदृश्य में कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेंगी, जबकि 2017 में बीजेपी सिर्फ छः सीट ले पाई थी, लेकिन अब जो है इन हालात में कोई नई जो है इक्वेशंस बैठेंगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
भाई आप चन्नी साहब को ले आए हैं तो वो भी किसी दलित नेता को आगे करके ला सकते हैं, तो वोट तो डिवाइड करना होता ना, एक बार वोट डिवाइड हो जाता तो फिर जो है जीत हार का फैसला जो है इतना क्लियर नहीं होता।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो ये सारी चीज़ें ये बता रही हैं कि सक्षम होते हुए भी चन्नी साहब जो हैं ये वो डिसीज़न नहीं ले पाएंगे या इनको वो डिसीज़न नहीं लेने दिया जाएगा जो ये चाहते हैं। तो क्या हाल होगा Punjab का, आप अपने आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा।
सर, मैं इसी से जुड़ा एक और सवाल आपसे ये जानना चाहती हूँ, चन्नी सिद्धू खेमे से ही आते हैं और कहीं ना कहीं कैप्टन अमरिंदर सिंह के विरोधी भी माने जाते हैं, क्या भविष्य में वो सिद्धू के लिए खतरा बन पाएंगे, मुसीबत बन पाएंगे?
देखिए, चन्नी एज ए पॉलिटिशियन किसी के भी विरोधी नहीं है।
हम्म। जी।
कांग्रेस में जो उनको क्रिटिसाइज करेगा तो उसका एज ए पॉलिटिशियन लीडरशिप खत्म, क्योंकि वो चौंतीस परसेंट वोट बैंक के आपके जो हैं नेता हैं, तो उनके अगेंस्ट तो कोई नहीं है।
हम्म। दलित समुदाय। हम्म।
खेमे वाली बात करते हैं, वो अमृतसर से ज़रूर है, अमृतसर के आसपास से ज़रूर है, लेकिन उनका कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ कहीं पे भी ऐसा मतभेद नहीं है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह उनको प्रत्यक्ष रूप में जो है उनका विरोध करें।
जी।
लेकिन राजनीति में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष से ऊपर जो है वो राजनीति होती है।
जी।
प्रत्यक्ष में कुछ और नज़र आ रहा होता है, अप्रत्यक्ष रूप में आदमी कुछ और कर रहा होता है और रिजल्ट कुछ और होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपके सामने। आपने एक एक और प्रश्न किया था कि आपका मीटू वाला, क्योंकि जैसे ही उन्होंने ओथ ली तो आपकी महिला उसकी जो वो अध्यक्ष हैं
जी, तमाम महिला ह्यूमन राइट्स को लेकर कहेंगे तो सोशल मीडिया में भी उनके खिलाफ गंभीर आरोप लग रहे हैं।
ह्यूमन राइट्स की जो वो है, क्या नाम है, रेणु शर्मा है या रीता शर्मा है, कुछ ऐसा ही नाम है उनका, उन्होंने जो है पार्टी अध्यक्ष को ये लेटर लिखा कि भैया जिन पर मीटू का आरोप है उनको आप कैसे जो है मुख्यमंत्री चुन सकती हैं कि आपके पास कोई और व्यक्ति नहीं था।
जी। हम्म। जी।
देखिए ये तो छोटी सी बात तो बहुत बड़ी है, लेकिन जिन लोगों ने ये सोच के उनको आगे लाए हैं उनके लिए कहीं ये छोटी सी बात ज़रूर होगी, जिस कारण उसको नज़रअंदाज करके उनको जो है सीएम की पोस्ट पे लाया गया।
सर जाते जाते बस आपकी एक ही भविष्यवाणी जानना चाहती हूँ इस पे। मान लीजिए एक परसेंट अगर पंजाब में Navjot Singh Sidhu और चन्नी के उन दोनों के ही नेतृत्व में पंजाब में कांग्रेस जीत जाती है तो क्या चन्नी का बतौर मुख्यमंत्री का आगे का कार्यकाल बरकरार रहेगा या नहीं?
देखिए अगर ये इनके जो ग्रह दशा ये बता रही है कि फरवरी से पहले पहले बहुत बड़ी उथल-पुथल और होगी पंजाब में, और जिसमें चन्नी जी को भी डिस्टर्ब किया जा सकता है, इवन Navjot Singh Sidhu भी डिस्टर्ब हो सकते हैं और डेफिनेटली होंगे।
पंजाब में, हम्म। हम्म।
अगर ऐसा कुछ होता है तो आने वाला मुख्यमंत्री कौन होगा उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अगर ये अपना बचा हुआ पाँच छः महीने का कार्यकाल पूरा कर जाते हैं तो वो जो मुख्यमंत्री पद का जो स्वाद लग चुका होगा उसको तो वो हाथ से जाने नहीं देंगे, क्योंकि उनको इसीलिए लाया गया कि वो चौंतीस परसेंट के वोट बैंक के ऊपर बैठे हैं।
हम्म। छोड़ेंगे नहीं। हम्म। जी चलिए सर, हमसे जुड़ने के लिए और आपसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
नमस्कार।